हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम साइंस वन का चैप्टर एट करेंगे जिसका नाम है Metallurgy. इसके हम question answers करने वाले हैं, ठीक है। अ, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको आठवीं क्लास के सारे वीडियो, सॉरी दसवीं क्लास के सारे वीडियोज मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो एक्सरसाइज में चलते हैं। तो देखो यहाँ पे एक्सरसाइज में सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, राइट द नेम्स। पहला क्या है, alloy of sodium with mercury. तो इसका आंसर क्या रहेगा आपका, इसका आंसर रहेगा सोडियम अमेलगम, ठीक है। सेकंड क्या है आपको, molecular formula of the common, uh, common ore of aluminium. तो इसका क्या रहेगा, देखो आप कैसे लिखोगे, A L two O three N H two O, ठीक है। तो देखो थर्ड का जो आप, आपका आंसर रहेगा क्या रहेगा, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। फोर्थ क्या है, देखो अभी आपको डी क्या है, the device used for grinding an ore. तो इसका आपका आंसर क्या रहेगा, इसका रहेगा बॉल मिल, ठीक है। ई क्या आपको the non metal having electrical conductivity, इसका आपका आंसर क्या रहेगा, इसका आपका रहेगा ग्रेफाइट। लास्ट का आपको the reagent that dissolves noble metals, इसमें क्या रहेगा आपको एक्वा रेजिया, ठीक है। ये हो गया हमारा, अ, राइट द नेम। सेकंड क्या है, make pair of substances and their properties. यहाँ पे देखो सब्सटेंस है और यहाँ पे प्रॉपर्टी है, तो ये आप कैसे करोगे, तो देखो इसमें पहला आपको क्या है, पोटेशियम ब्रोमाइड है, तो इसका आंसर क्या रहेगा आपका, इसका रहेगा सॉल्यूबल इन वाटर, मतलब कि ए का आपका टू रहेगा। बी क्या आपका गोल्ड है, गोल्ड का क्या रहेगा, हाई डक्टिलिटी। सी क्या आपको सल्फर है, तो सल्फर का क्या रहेगा, कंबस्टिबल। डी आपको नियॉन, नियॉन का क्या रहेगा आपका, आपका रहेगा नॉट, uh, नॉट केमिकली रिएक्टिव, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। आगे चलते हैं, देखो थर्ड में आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे थर्ड में आपको है identify the pair of metals and their ores from the following. तो इसमें देखो आप कैसे लिखोगे, इसमें देखो पहला आपको क्या है, बॉक्साइट है, तो इसका क्या रहेगा आपका आंसर, बॉक्साइट का रहेगा आपका एल्यूमिनियम। बी आपको देखो बी में क्या दिया है, कैसेटेराइट है, उसका क्या आंसर रहेगा आपका, थर्ड रहेगा मतलब टिन। उसके बाद आपका सी क्या है, सिनेवर है, उसका क्या रहेगा आपका, उसका रहेगा आपका फर्स्ट मतलब मर्क्यूरी, ओके। ये हो गया हमारा। अभी वो आगे क्या है फोर्थ में, फोर्थ में आपको बोल रहा है एक्सप्लेन द टर्म्स। पहला क्या है Metallurgy, पहले देखो Metallurgy है, बी में ओर्स है आपको, सी में मिनरल्स है और डी में है आपको गैंगे। तो देखो इसमें आप कैसे लिखोगे, देखो ये जो ए बी सी डी है इस सबका आंसर देखो ऐसे आप लिख सकते हो। Metallurgy का क्या रहेगा, the science and technology regarding the extraction of metals from ores and their purification for the use is called metallurgy. और उसमें क्या रहेगा आपका, the minerals from which metals can be separated economically are called ores. और मिनरल्स में क्या आप लिखोगे, the compound of metals that occurs in nature along with the impurities are called minerals. Gangue में क्या लिखोगे आप, ores that contain many types of impurities such as oils, sand and rocky substances along with the metal compounds, ठीक है, these impurities are called gangue, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये हो गया।
फिफ्थ क्या है देखो, यहाँ पे आपको राइट साइंटिफिक रीजंस, ये क्या है इसमें देखो, लेमन और tamarind is use for cleaning copper vessels turned greenish. तो इसका जो आंसर आप लिखोगे देखो ये इसका आंसर रहेगा, ठीक है, ये इसका कंप्लीट आंसर है, ओके। उसके बाद देखो अगर आप बी में देखोगे, बी में क्या है आपको, generally the ionic compounds have high melting points. तो इसमें देखो जो आप आंसर लिखोगे वो ये रहेगा आपका, ये कंप्लीट आंसर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा हो गया बी। अभी सी पे देखते हैं, सी में आपको क्या दिया गया है, sodium is always kept in kerosene. तो इसका देखो जो कंप्लीट आंसर रहेगा वो ये रहेगा आपका कंप्लीट आंसर। अभी चलो देखते हैं डी। डी में क्या दिया गया, pine oil is used in froth flotation. तो इसका देखो जो कंप्लीट आंसर रहेगा आपका वो ये रहेगा, ये कंप्लीट आंसर है, ये आप लिख सकते हो, आप अपने एग्जाम में, बोर्ड के एग्जाम में कहीं भी आप ये आंसर लिख सकते हो, ठीक है। ई क्या है देखो, anodes need to be replaced from time to time during the electrolysis of alumina. तो इसका देखो जो आंसर रहेगा कंप्लीट आंसर ये रहेगा। देखो आप लोगों में से क-, कभी-कभी कोई बोलता है कि स्कूल में अगर आंसर लिखते हैं तो टीचर मार्क्स नहीं देते हैं। स्कूल के टीचर क्या करते हैं, जो उन्होंने जो आंसर दिया रहता है वो चाहते हैं वही आंसर आप लिखो, ठीक है। लेकिन बोर्ड एग्जाम में अगर आप ये आंसर्स लिखोगे तो आपको डेफिनेटली मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। अब देखो आपको सिक्स में क्या है, सिक्स में क्या होता है, सिक्स में देखो क्या है, when a copper coin is dipped in silver nitrate solution a glitter appears on the coin after some time, why does this happen, write the chemical equation. तो इसका देखो जो आंसर रहेगा वो ये कंप्लीट आंसर है इसका, ठीक है। तो अभी देखते हैं, अभी आपको सेवेंथ में क्या दिया गया है। यहाँ पे आपको the electronic configuration of metal A is 281 and that of the metal B is 282, which of the two metals is more reactive, write the reaction with dilute hydrochloric acid. तो इसका देखो जो कंप्लीट आंसर रहेगा वो ये रहेगा। अब देखो एट्थ में आपको क्या दिया गया है, ड्रॉ नीट लेबल डायग्राम। ये क्या है, मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड। तो इसका देखो जो, जो डायग्राम रहेगा वो आप इस तरीके से बना, बना सकते हो। ये इसका लेबल्ड डायग्राम जो है वो ऐसे रहेगा। उसके बाद देखो बी में क्या है, फ्रोथ फ्लोटेशन, अ, मेथड। तो इसका देखो ये, ये डायग्राम रहेगा। सी में क्या है आपको देखो इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन ऑफ एल्यूमिनियम, ये डायग्राम रहेगा इसका। डी में क्या देखो आपको हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड, तो इसका ये कंप्लीट डायग्राम ऐसे आप बना सकते हो, इसका कंप्लीट डायग्राम है।
ओके, अभी चलो अगले पेज पे चलते हैं। यहाँ पे देखो आपको नाइन्थ में क्या दिया गया है। नाइन्थ जो क्वेश्चन है उसमें आपको write the chemical equation for the following. तो इसमें पहला है alumina came in contact with air, तो इसके लिए देखो ये आप लिख सकते हो, ये आंसर लिख सकते हो। ओके, उसके बाद देखो बी में क्या आपको iron filings are dropped in aqueous solution of copper sulphate, तो इसका देखो आंसर ये आप लिख सकते हो, ये इसका कंप्लीट आंसर है। इसमें जो इक्वेशन भी उसमें दिया है, केमिकल इक्वेशन जो है। अभी देखो सी क्या है आपको, a reaction was brought about between ferric oxide and aluminium. तो इसमें देखो जो आपको आंसर लिखना है वो ये आंसर रहेगा, ये इसका कंप्लीट आंसर है, ठीक है। डी क्या देखो, electrolysis of alumina is done, तो इसका देखो आंसर जो रहेगा वो ये रहेगा, ठीक है। अब देखो आपको डी ई में क्या है, zinc oxide is dissolved in dilute hydrochloric acid, तो इसका देखो जो कंप्लीट आंसर रहेगा वो ये रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नाइन्थ। अभी टेंथ पे आता है। टेंथ में आपको क्या है, टेंथ पे आपको बोल रहे हैं complete the following statement using every given option. देखो यहाँ पे क्या है, during the extraction of aluminium. तो यहाँ पे देखो आपको क्या है क्वेश्चन क्या है आपको, ingredient and gangue in bauxite. तो देखो सारे आंसर मैं एक साथ दूंगा। बी में क्या use of leaching during the concentration of ore, C के chemical reaction of transformation of bauxite into alumina by Hall's process, D में क्या है heating the aluminium ore with concentrated caustic soda. तो देखो ये चारों के आंसर ये रहेंगे। देखो इस तरीके से आप लिख सकते हो, ये चारों के कंप्लीट आंसर है, ठीक है। तो आप ये चारों आंसर लिख लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे क्या देखते हैं, हमारा लास्ट क्वेश्चन बचेगा उसके बाद वो हम देखेंगे, ठीक है। तो अभी देखो हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट हो गया है। अभी हमारा बचता है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है लास्ट आपका, उसका आंसर देखो ये रहेगा, ये इसका कंप्लीट आंसर है। ओके, आई होप आपने सारे आंसर्स लिख लिए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट रहे कमेंट सेक्शन में आप पूछो, वहां पे मैं आपका रिप्लाई दूंगा। ओके, तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.